नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। दर्शकों, मित्रों, साथियों, जब जीव चैतन्य सत्ता के साथ रहता है, उस ज्ञान के साथ रहता है, उस अनुभव के साथ, गुरु महाराज जी की दी गई युक्ति के साथ रहता है, तो उसे एक बात का ज्ञान होता है कि मैं आत्मा के साथ एक हूं, आत्म ऐक्य। जब जीव उस चैतन्य सत्ता के साथ सुमरण में लयबद्ध रहता है तो आत्मा के प्रति जो अज्ञान से स्थापित देह की जो ऐक्य भावना है वो खंडित हो जाती है। और एक बार ऐसा हो जाता है तो जीव स्वतः ही उस परमानंद परम सुख की प्राप्ति करता है। लेकिन उसके लिए गुरु कृपा बहुत जरूरी। गुरु की आज्ञा आवी और गुरु की आज्ञा जाए, क्या कबीर तीन दास को तीन लोक भाई नाय। गुरु आज्ञा की आने जाने वाली श्वासों का अनुभव करो। जिस दिन ये अनुभव हो जाएगा स्वयं का बोध हो जाएगा। स्वयं का बोध हो गया तो जीते जी मुक्त हो जाओगे। न मना रहे, न मना रहे, न मना रहे। बात करते हैं 15 फरवरी 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। माघ मास शुक्ल पक्ष की षष्ठी, विक्रम संवत 2080, फाल्गुन मास की 3 परविष्टि, सक्षम 1945 माघ 26, तद अनुसार गुरुवार 15 फरवरी 2024। सूर्यकालीन तिथि षष्ठी है। तिथि का जो समाप्ति काल है सुबह दस बजकर बारह मिनट, अगली तिथि सप्तमी होगी। सूर्यकालीन योग शुक्ल योग है। योग का जो समाप्ति काल है वो शाम पांच बजकर तेईस मिनट, अगला योग ब्रह्म होगा। सूर्यकालीन करण तैतिल करण है। करण का समाप्ति काल सुबह दस बजकर बारह मिनट, अगला करण गर होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र अश्विनी नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी केतुदेव है। नक्षत्र का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट, अगला नक्षत्र भरणी होगा और नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव, यानी केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में चंद्रदेव का संचरण। चंद्रदेव मेष राशि में आपकी राशि पर क्या प्रभाव रहेगा, क्या है आपका लकी कलर, क्या है आपका लकी नंबर, क्या करे और क्या नहीं करे, क्या करे उपाय, कितना प्रतिशत आपका भाग्य रहेगा, ये सब कुछ जानकारी आपके राशिफल में आज मैं आपको दूंगा। लेकिन उससे पहले आज के ग्रह योगायोग। प्रातःकालीन लगन कुंभ लगन है। कुंभ राशि में सूर्यदेव और शनिदेव है। मेष राशि में चंद्रदेव है। मकर राशि में मंगलदेव, बुधदेव और शुक्रदेव। मेष राशि में बृहस्पतिदेव, मीन राशि में राहुदेव और कन्या राशि में केतुदेव। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 15 फरवरी 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगा। अवधि 45 मिनट है और ये 45 मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लाभ का चौगड़िया दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट, अमृत का चौगड़िया दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर तेईस मिनट तक, शुभ का चौगड़िया शाम चार बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर डेढ़ बजे लेकर तीन बजे तक है। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी मर्जी आपकी। यात्रा दक्षिण दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरी ओर से कोई प्रतिबंध नहीं है। हाँ, आज के दिन जब आप यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा, न मनाए मित्रों। लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ, गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 15 फरवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 15 फरवरी आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो जो मैं उपाय बताना जा रहा हूं ये पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है तो उस उपाय को आप स्वयं करें।
मित्रों साथियों, किसी भी गुरुवार को या किसी भी मंगलवार को, ये दोनों दिन चलेगा। या आपके जीवन में कोई भी परेशानी हो, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, कर्जा बढ़ गया, धन नहीं मिल रहा है, परिवार में सुख शांति नहीं है, तो गुरुवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से नियुक्त स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में श्रद्धापूर्वक भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। 108 गुलाब के पुष्प लें और गुलाब के पुष्प पर तुलसी मंजरी रख दें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जाप करते नारायण श्री हरि के चरणों में गुलाब और तुलसी मंजरी अर्पित कर दी। ध्यान रखिएगा, तुलसी मंजरी प्रभु श्री नारायण के चरणों में चढ़ती है, लक्ष्मी जी के नहीं, इस बात का ध्यान रखें। और वहीं बैठकर वहीं बैठकर विष्णु सहस्त्र नामावली का एक पाठ कर लीजिएगा। ये उपाय आप गुरुवार को करें और साल भर हर गुरुवार को करें। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार की संपूर्ण परेशानी से आप छुटकारा मिलेगा। पूजा के बाद एक पका हुआ पपीता छील कर गाय को खिला दीजिएगा, कष्ट और परेशानी से मुक्ति मिलेगी। नमन। और बात करते हैं अब आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए भी, बच्चों के लिए। और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि। लगन भाव में चंद्रदेव का संचरण और लगन भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण का समय उत्तम है। अनावश्यक परेशानियां, कष्ट, उठापटक, दुर्घटना, बाधा, इन सबसे आज छुटकारा मिलेगा। स्वास्थ्य में सुधार होगा, चित्त में प्रसन्नता रहेगी। कार्य व्यवसाय में उन्नति के अच्छे योग और धन की प्राप्ति होगी। जिस तरह के घर योगायोग है, आज आत्मविश्वास और पराक्रम में वृद्धि होगी। आर्थिक लाभ के साथ अधिकारों में वृद्धि होगी। यदि आप प्रशासनिक अधिकारी हैं, फौज में है, सेना में है, राजनीति के क्षेत्र में है, मनोनुकूल सफलता है। युवाओं को करियर और कारोबार में उत्तम अवसर के साथ विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे। क्या करें? प्रतियोगिता हो, चाहे परीक्षा हो, चाहे कामकाज हो, चाहे कारोबार, धैर्य और संयम का परिचय दीजिए, साहस बनाकर रखें। क्या ना करें, साझेदारी के कार्य में मन मुटाव ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में नब्बे परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। आज गुड़ वाले परांठे, मतलब आटे में गुड़ डालकर परांठे बनाई और गरीबों को अपने हाथ से खिला दीजिए या गाय को खिला दीजिए, परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमनन बात करते हैं वृषभ राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव और बारहवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर प्रतिकूल है, मानसिक तनाव बढ़ेगा। किसी विशेष कार्य पर सतर्क नहीं रहे तो मोटा नुकसान होगा, चाहे प्रॉपर्टी सेल परचेज हो, चाहे वाहन सेल परचेज हो। आज के दिन किया गया पूंजी निवेश, खरीदना और बेचना दोनों ही नुकसानदायक है, लापरवाही नहीं करें। आज आरोप और प्रत्यारोप की प्रबल संभावना है, नैतिकता का दामन पकड़ करके। धन की कमी है, सोच समझ कर खर्च करें। अनजान लोगों से कारोबारी मित्रता नुकसान देगी, धोखा होने की प्रबल संभावना है। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर।
क्रोध और ईर्ष्या पर नियंत्रण रखें और संबंधों में पवित्रता रख के अन्यथा परेशानी है। क्या करें? धैर्य और संयम से पारिवारिक रजामंदी से काम करें तो अच्छा रहेगा। क्या ना करें? दिए वचनों से न मुकरें। शुभ अंक दो, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में केवल तीस परसेंट लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। आज किसी भी मंदिर में देसी कपूर का दान देना अति उत्तम उपाय रहेगा आपके लिए। नमो नारायण। और बात करते हैं मिथुन राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण, सितारों चाल अनुकूल है। कार्यों में सफलता मिलेगी, प्रयास सफल होंगे, वर्चस्व में वृद्धि होगी, देश विदेश से शुभ समाचार मिलेंगे, धन लाभ होगा, पुराने मित्रों से मिलन होगा और आज प्रशासनिक क्षमता में वृद्धि होगी। एक बात जरूर कहूंगा मित्रों, सफलता बहुत अच्छी है, लेकिन थोड़ा सा एकाग्रता और शांति से निर्णय लेंगे तो और अच्छा रहेगा। क्या करें? अपने जीवन साथी, अपने मित्र, अपने परिवार की बात को महत्व देना बहुत जरूरी है। क्या ना करें? यात्रा में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। आज श्रद्धा अनुसार जो भी मिलता है उसको हरी इलायची छोटी वाली बांटिएगा, आपके लिए शुभ उपाय रहेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि पे आऊं उससे पहले आज का उपाय। यदि संतान को अनावश्यक कैरियर, कारोबार, नौकरी या शिक्षा में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा हो या उन्हें सफलता मिल ही नहीं रही है तो भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करें, प्रभु श्री के मस्तक पर कलंगी भेंट करें और सवा किलो तिल के लड्डू भोग लगाकर कन्याओं में बांट दीजिए। ये लगातार लगातार चालीस गुरुवार कर दीजिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, दसवें भाव में चंद्रदेव, दसवें भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण, ग्रह गोचर शुभ है, रुका हुआ कार्य पूर्ण होगा, भूमि और वाहन के कार्य में लाभ मिलेगा, धन वृद्धि के योग है, माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा, कार्य संबंधी बाधाओं का निवारण होगा, नए व्यवसायिक क्षेत्र में फिर बदल आपके लिए लाभकारी रहेगा। कम, कंप्यूटर है, सोशल मीडिया है, तकनीकी क्षेत्र है, मेडिकल का क्षेत्र है, लॉ का क्षेत्र है, युवाओं को सफलता के उत्तम अवसर मिलेंगे, विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता के उत्तम अवसर है। क्या करें? आर्थिक क्षेत्र में अनुकूल बदलाव धैर्य और संयम से करिएगा। क्या ना करें? गैर कानूनी कार्य ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों श्रद्धानुसार शक्कर बुरा गरीब महिलाओं में बांटना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि, नौवें भाव में चंद्रदेव, नौवें भाव में चंद्रदेव अश्विनी नक्षत्र में यानी केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में है। गोचर इस बात का संकेत रहे कि अपनों का सहयोग मिलेगा, आपसी समन्वय अच्छा रहेगा और अपनों के सहयोग से और आपसी समन्वय और सकारात्मक सोच की वजह से कारोबारी योजनाएं फलीभूत होगी और धन की प्राप्ति होगी। मन संतुष्ट रहेगा, स्वास्थ्य में सुधार होगा, सूझबूझ और परिश्रम से हर रुका हुआ काम बनेगा और आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता मजबूत रहेगी। लेकिन फिर भी आयुर्वेद को संतुलन बनाकर जाए। वरिष्ठ व्यक्तियों की मैत्री लाभप्रद है, उनके सामने विनम्रता से पेश आए।
बेरोजगारी से पीछे चलेगा, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। सरकारी नौकरी में प्रयासरत युवाओं को सफलता के संकेत नजर आ रहा है। नौकरी संबंधी परेशान छुटकारा मिलेगा और नौकरी के क्षेत्र में कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है और एजुकेशन भी आपका अच्छा रहेगा। क्या करें? अधिकारी वर्ग को साथ लेके चले, क्या ना करें? आज कोई कार्य में परिवर्तन ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, जटा वाला नारियल अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज सात बार उसारिए और महादेव की श्री चरणों में अर्पित करने से कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि, आठवें भाव में चंद्रदेव और आठवें भाव में चंद्रदेव, केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण, सितारों की चाल प्रतिकूल है। आज कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में नियमों का पालन बहुत जरूरी। कानूनी नियमों का उल्लंघन करने से मोटा नुकसान होगा। जीवन साथी से टकराव नहीं हो, अत्यधिक आत्मविश्वास और क्रोध पर अंकुश रखना बहुत जरूरी है और जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले, क्योंकि जमीन को बेचना और खरीदना दोनों ही हानि का संकेत मिल रहा है। वाद विवाद है, परिवार में किसी का स्वास्थ्य प्रभावित होगा, कार्य क्षेत्र में असंतुलन से शारीरिक और मानसिक तनाव है। कैरियर में युवा और विद्यार्थियों के दृष्टिकोण से समय आज परेशानी का संकेत दे रहा है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? बहुत जरूरी है अपनों की सलाह लें, अपनों के साथ रहे, थोड़ा सा गंभीर और चित्त को शांत रखकर निर्णय लेंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं तो परेशानी है भाई। क्या ना करें? नवीन कार्य आज आरंभ ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि वालों, आज गाय को हरा चारा डालना अति उत्तम उपाय रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि, सातवें भाव में चंद्रदेव, सातवें भाव में चंद्रदेव, केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण करने समय अनुकूल है। व्यवसायिक सफलता के अवसर निरंतर मिलेंगे। दाम्पत्य संबंधों में अनुकूलता आएगी, सहयोग प्राप्त होगा, समाज में मान सम्मान और पराक्रम बढ़ेगा, मित्रों से लाभ और प्रसन्नता होगी, धन लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे। आज विद्यार्थी और युवाओं को कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में उत्तम अवसर और अपार सफलता का योग है। अच्छे एजुकेशन संस्थान से जुड़ने का मौका भी मिलेगा। क्या करें? नवीन कार्य में पूंजी निवेश पारिवारिक रजामंदी से करें। क्या ना करें? अपनों से बैर भाव न रखें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। तुला राशि वालों, श्रद्धानुसार दही का दांत गरीब किसी महिला को करना उत्तम रहेगा। अनुमनन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव, केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचरण, सितारा की चाल अनुकूल, हर क्षेत्र में सफलता के अच्छे मौके मिलेंगे। पुराने मित्रों से मिलन होगा, अतिथि सत्कार का मौका मिलेगा, कारोबार में नए अनुबंध और लाभ मिलेगा, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता, प्रतियोगिता, खेल के मैदान में अच्छा अवसर मिलेगा, मातृपक्ष से सहयोग मिलेगा, शारीरिक सुख और आरोग्यता बढ़ेगी। कैरियर के दृष्टिकोण से युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा उत्तम है। शिक्षा और कैरियर के हिसाब से समय अनुकूल सफलता का संकेत रहे। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, मनोनुकूल परीक्षा परिणाम रहेंगे, मान सम्मान बढ़ेगा और यश में वृद्धि होगी। क्या करें? कोई भी विवादित मुद्दा हो उसे समाप्त करने का प्रयास करें। क्या न करें? अपनों का फायदा न उठाए। शुभ अंक सात, शुभ रंग आठ, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। आज श्रद्धानुसार साबुत मशहूर गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना उत्तम रहेगा। नमन।
और बात करते हैं धनुराशि। धनुराशि वालों के चंद्रदेव पंचम भाव में संचरण करें और पंचम भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। आजीविका संबंधी समस्याओं का समाधान मिलेगा, कैरियर में अच्छा लाभ मिलेगा, संतान पक्ष मजबूत रहेगा, बुद्धि आपकी अच्छी रहेगी, सकारात्मक सोच के कारण कामकाज, कारोबार, नौकरी में धन लाभ की स्थिति मजबूत होगी। लेकिन फिकल माइंड नहीं रहना, चंचल मन पर काबू रखना। संतान के शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत और परिश्रम का संकेत नजर आ रहा है। पारिवारिक जिम्मेदारी की ओर ध्यान देना पर स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। परिवार को साथ लेकर कोई भी निर्णय लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। छोटे भाई बहन सहयोगी साबित होंगे, सामाजिक और राजनीतिक वर्चस्व रहेगा। लेकिन आज थोड़ा सा संयम और धैर्य का परिचय जरूर दें। क्या करें? अपने कर्तव्य का पालन करें। क्या ना करें, सट्टा मार्केट से अपने आप को दूर रखें, अन्यथा मोटा नुकसान है। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपकी साठ परसेंट लाभ का संकेत धनराशि वालों। सदानुसार चने की दाल गरीब जरूरतमंद किसी महिला को दान में देना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले सुंदर उपाय। बहुत से लोगों ने कहा साहब घर में सुख शांति नहीं, क्या करें? मित्रों, पीपल या बड़ के पत्ते पर आटे का दीपक बनाइए और खड़ी बत्ती उसमें रखिएगा। शुद्ध देसी घी अपने हाथ में ले लीजिए और गायत्री मंत्री का 108 बार जाप करके ये दीपक किसी बहते हुए जल में या तालाब में प्रवाह कर दीजिए। अब ये करके देखिएगा, उत्तम लाभ। ये कभी भी कर सकते, कोई दिन इस पर बाध्य आप पर नहीं है। नमन और बात करते हैं मकर राशि, चौथे भाव में चंद्रदेव, चौथे भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचय करें। ग्रह गोचर की प्रतिकूलता से पारिवारिक स्थितियां जटिल हो सकती, वाद विवाद, तर्क वितर्क, क्लेश, गृह घर में आपसी सदस्य में उठापटक, परेशानी का संकेत नजर आए। व्यवहार में संयम संयम नहीं रखा तो घर के बाद विवाद के कारण कैरियर, कारोबार, नौकरी में मोटा नुकसान हो सकता है। आज माता से तकरार नहीं हो, इस बात पर भी आपको काम करना पड़ेगा। विवादित पूंजी निवेश नहीं करें, जमीन जायदाद का सौदा नहीं करें, वाहन नहीं खरीदे, आपके लिए नुकसान का संकेत है। आज शत्रु आपको परेशान कर सकता है, हानि पहुंचा सकता है, धन हानि हो सकती है। बहुत जरूरी है युवा और विद्यार्थियों को कैरियर और एजुकेशन में लापरवाही नहीं करें और सावधानी से काम करें, अन्यथा परेशानी की संभावना है। क्या करें? सचेत रहना होगा अपने विचारों के प्रति, अपने स्वास्थ्य के प्रति, अपने शब्दों के प्रति। क्या ना करें, किसी भी कार्य में आज पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में केवल केवल तीस परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि वालों, किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को जूतों का दान देना अच्छा रहेगा। नए जूते खरीद के दान में देंगे तो आपके सारे कष्ट मिट जाएंगे। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचय सितारों के चालन अनुकूल है। सात स्वरूप पराक्रम बढ़ेगा, भाग्य साथ देगा, रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे, उन्नति के अवसर बनेंगे, धन लाभ होगा, सफलता प्राप्त करेंगे और माता पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा। उस शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययनरत विद्यार्थियों को मनन को सफलता पाने में, सपनों को साकार करने में नक्षत्र गणना पूर्णता उनके पक्ष में।
पारिवारिक सदस्यों की सलाह काम आएगी। शिक्षकों की बात सुनी तो सफलता में चार चांद लग जाएगी। कैरियर के में अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे, राह आसान होगी। क्या करें, नवीन कार्य योजना के प्रति परिवार के साथ बैठकर विचार करना बहुत जरूरी। क्या ना करें, अपने अधिकारों का गलत प्रयोग ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। श्रद्धानुसार काले तिल शक्कर बुरा मिलाकर चींटियों को डालना अति उत्तम उपाय रहेगा। नमूना। और बात करते हैं मीन राशि, दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव केतुदेव और शुक्रदेव के नक्षत्र में संचय करें। गोचर लाभ, सफलता और खुशी का संकेत है। धन की प्राप्ति होगी, पारिवारिक समन्वय अच्छा रहेगा, परिवार साथ बैठने का मौका मिलेगा और सामाजिक सेवाओं का अवसर। आप आपकी वाणी की मधुरता से हर रुका हुआ कार्य बनेगा। लेन देन के मसले ठीक, जिम्मेदारी को पूरा करने में आप सक्षम रहेंगे। समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी, विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, साथ और उत्साह बढ़ेगा। प्रशासनिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी, कार्य में पूर्ण सफलता के साथ साथ रुके हुए धन की प्राप्ति और छोटी मोटी यात्राओं का योग भी। क्या करें, अपनी जिम्मेदारी का पूर्ण प्रयास कर निभाने का। क्या ना करें, व्यर्थ के विवाद न पड़े। शुभ अंक सात, शुभ अंक हरा। भाग्य आपके साठ परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, पका हुआ पपीता किसी गरीब निर्धन महिला को दान में देना अति उत्तम उपाय रहेगा। नमस्कार फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आंकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल या गलती हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर आपको क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।